आइए एक नए विषय पर चर्चा करते हैं। हमसे लोग बहुत सारे सवाल करते हैं भाग्य को लेकर, कर्म को लेकर। एक छोटी सी आ, कहानी लिखी है, उससे समझिए आप। एक बार भाग्य और कर्म में विवाद चल रहा था कि श्रेष्ठ कौन। भाग्य बोला मैं श्रेष्ठ हूँ, कर्म बोला सारे काम तो मैं ही करता हूँ तो श्रेष्ठ तो मैं ही होऊंगा। इसी बात करते करते तेज आंधी तूफान आ गया, पानी का बहाव बहने लगा, पृथ्वी की हर चीज़ जलमग्न हो गई, हर चीज़ बहने लगी। भाग्य अपनी जगह अटल खड़ा था, कर्म भी बहने लगा। उसने बहुत कोशिश करी, हाथ पैर मारे, जगह जगह अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा था वो। जब उसकी सारे प्रयास विफल हो रहे थे तब उसने भगवान को पुकारा। उसी वक्त भाग्य आगे बढ़ा, उसने कर्म का हाथ पकड़कर उसको बचा लिया। तो भाग्य यानी भगवान। तो भाग्य ने कहा कि कर्म, ये तुम्हारा अधिकार है कि तुम अपने काम करो, लेकिन वो सारे काम भाग्य निर्धारित होते हैं, इसलिए जब उस काम को करो तो अपने ईश्वर को ज़रूर याद करो, तभी वो तुम्हारे कर्म सार्थक होंगे। इसलिए हमारे कर्म भाग्य के साथ चलते हैं, इसलिए अपने ईश्वर, अपने प्रभु को हमेशा याद रखिए और उनका नाम लेकर काम करिए तो आपके कर्म हमेशा अच्छे और बढ़िया होंगे।